हेलो नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है हमारे चैनल पे। तो साथियों, आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं UP triple S C PET exam के लिए। जैसा कि जानते हैं उत्तर प्रदेश से भी सवाल इसमें आने वाला है, क्योंकि यूपी पेट तो जानते हैं दोस्तों उत्तर प्रदेश का ही है। तो दोस्तों आज मैं इस वीडियो में उत्तर प्रदेश से काफ़ी महत्वपूर्ण सारे सवाल लिए हैं जो कि आपके पेपर में बन सकता है। तो दोस्तों उम्मीद है यह सवाल आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। तो दोस्तों ऐसा ही सवाल आपके पिछले वर्ष में जो यूपी पेट एग्जाम हुआ था, उत्तर प्रदेश का सवाल ऐसा है आया था। तो दोस्तों मैंने एक से लेकर बीस तक सवाल उत्तर प्रदेश लिया जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। तो दोस्तों शुरू से लेकर अंत तक वीडियो जरूर देखिएगा, काफ़ी आपके लिए हेल्पफुल होने वाला है ये प्रश्न। तो देखिए दोस्तों आज का हमारा पहला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? ये मनाया जाता है दोस्तों 24 जनवरी को। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा? बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। तो चलिए प्रश्न नंबर दूसरे बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश के राजकीय चिन्ह में नहीं है। तो दोस्तों देखिए इस ये सवाल पूछा है उत्तर प्रदेश के राजकीय चिन्ह में नहीं है। तो दोस्तों क्या है? मछलियाँ, धनुष, तीर, मोर। तो दोस्तों कौन नहीं है जो राजकीय चिन्ह में? तीन है लेकिन एक नहीं है दोस्तों। आप हम बता सकते हैं मोर नहीं है दोस्तों। देखिए ऑप्शन डी क्या हो जाएगा? बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। आपको तो लग रहा था तीर, लेकिन तीर देखेंगे ध्यान से तो है, धनुष भी है, मछलियाँ भी है। तो चलिए प्रश्न नंबर तीसरा पे बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी है, देखिए इस पूछ दिया उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी क्या है दोस्तों? तो है ये सारस है। तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा? बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। तो दोस्तों आप हमें बता सकते हैं उत्तर प्रदेश का राजकीय वृक्ष क्या है, हमें कमेंट कीजिए इसका जवाब। तो चलिए प्रश्न नंबर आपके लिए टेस्ट है। तो चलिए प्रश्न नंबर चौथा, उत्तर प्रदेश में न्यूनतम क्षेत्रफल वाला जनपद है। तो दोस्तों उत्तर प्रदेश में न्यूनतम क्षेत्रफल वाला जनपद कौन सा है? तो दोस्तों ये है गौतम बुद्ध नगर है। तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा? बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। तो चलिए प्रश्न नंबर पाँच देखते हैं। उत्तर प्रदेश का सबसे पूर्वी शहर निम्नलिखित में से कौन है? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश का सबसे पूर्वी शहर निम्नलिखित में से ऑप्शन में कौन सही है? तो दोस्तों ऑप्शन ए क्या हमारा बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा, बलिया, जो उत्तर प्रदेश का सबसे पूर्वी शहर है। तो प्रश्न नंबर छः देखते हैं। उत्तर प्रदेश का कौन सा जनपद चार राज्यों की सीमा से लगा हुआ है? तो दोस्तों ऐसा कौन सा जन्म जनपद उत्तर प्रदेश का जो चार राज्यों से सीमा से लगा है? तो हमें बता सकते हैं दोस्तों, ये देखिए सोनभद्र लगा है। ये भी ऑप्शन है क्या हो जाएगा? बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। तो प्रश्न नंबर सात पर चलते हैं। निम्न में से कौन सा राज्य उत्तर प्रदेश का सीमावर्ती राज्य है? देखिए दोस्तों इस बार पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा राज्य उत्तर प्रदेश का सीमावर्ती राज्य है? तो दोस्तों कौन है? राजस्थान है दोस्तों। ऑप्शन ए क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो चलिए प्रश्न नंबर आठ पर चलते हैं।
उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश में कुल कितने ज़िले हैं? तो दोस्तों इस समय उत्तर प्रदेश में कुल कितने ज़िले हैं हमें बता सकते हैं आप? इस समय पचहत्तर ज़िले हैं। तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा? बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। तो दोस्तों इसमें बता सकते हैं उत्तर भारत में कितने राज्य हैं, ये भी जवाब आपको कमेंट देना है। तो चलिए प्रश्न नंबर दो देख नौ देखते हैं। कब संयुक्त प्रांत का नाम बदलकर उत्तर प्रदेश किया गया था? तो दोस्तों जो कब संयुक्त प्रांत का नाम बदलकर उत्तर प्रदेश किया गया था? तो दोस्तों ये किया गया था 24 जनवरी 1950 में। ऑप्शन को यहाँ ऑप्शन बी हमारा क्या हो जाएगा? बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। तो 24 जनवरी 1950 को क्या किया था? उत्तर प्रदेश वो संयुक्त प्रांत नाम बदलकर उत्तर प्रदेश किया गया था। तो चलिए प्रश्न नंबर दस, उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला उत्तर प्रदेश और बिहार की सीमा पर स्थित है? ऐसा कौन सा उत्तर प्रदेश कौन सा जिला है दोस्तों उत्तर प्रदेश और बिहार की सीमा पर स्थित है? दोस्तों कौन है? बलिया है। ये भी देखिए बलिया हो जाएगा। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा? बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। तो चलिए प्रश्न नंबर ग्यारह देखते हैं। उत्तर प्रदेश में नवाबगंज पक्षी विहार स्थित है। तो दोस्तों उत्तर प्रदेश में नवाबगंज पक्षी विहार कहाँ स्थित, ये बोल रहा है सवाल। तो ये स्थान ये किस जगह? उन्नाव जनपद में है। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा? बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। तो प्रश्न नंबर बारह देखते हैं। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान हमारे राज्य के निम्न से किस जिले में स्थित? दोस्तों ये आप सवाल में स्टार लगा लीजिए क्योंकि काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल होने वाला है। रा, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान हमारे राज्य के निम्न में से किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों ये किस जिले में स्थित है? लखीमपुर लखीमपुर खीरी में स्थित है। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा? बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। तो चलिए प्रश्न तेरह देखते हैं। गंगा नदी उत्तर प्रदेश में किस जनपद में प्रवेश करती है? तो, तो दोस्तों जो गंगा नदी है उत्तर प्रदेश में किस जनपद में प्रवेश करती है? तो दोस्तों ये बिजनौर में करती है। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा? बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। तो चलिए प्रश्न चौदह देखते हैं। देखिए दोस्तों इसी प्रकार का आपका पे, पेट पे सवाल में ऐसा पूछ रहा है तो उम्मीद है ऐसा ही सवाल देखने को मिल सकता है आपको। एक बार जरूर रिविजन कीजिएगा दोस्तों। देखिए प्रश्न चौदह है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी उत्तर प्रदेश राज्य से प्रभावित नहीं होती? तो दोस्तों निम्नलिखित कौन सी नदी जो उत्तर प्रदेश से राज्य से प्रभावित ही नहीं होती है, तो ऐसा कौन सा नदी है? तो ये दोस्तों गंडक नदी है। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा? बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। तो प्रश्न पंद्रह, उत्तर प्रदेश कृषि अनु कृषि अनुसंधान परिषद निम्नलिखित में किस स्थान पर स्थित है? तो दोस्तों जो उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? ये दोस्तों स्थित है लखनऊ में। तो ऑप्शन ए हो जाएगा, बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। तो प्रश्न सोलह, निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश में किस फसल चक्र का क्षेत्रफल अधिक है? तो दोस्तों जो उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा फसल चक्र है वो किसका क्षेत्रफल सबसे अधिक है? देखिए तो ऑप्शन देखिए क्या क्या दिया है, धान गेहूं दिया है, मक्का और गेहूं दिया है, मक्का और सरसों दिया है, तो डी है उर्द और गेहूं। तो दोस्तों किसका फसल चक्र सबसे अधिक है? तो दोस्तों ये धान गेहूं का सबसे अधिक होता है उत्तर प्रदेश में। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो प्रश्न सत्रह देखते हैं।
आलू के उत्पादन में भारत में उत्तर प्रदेश का स्थान है। तो दोस्तों जो भारत में उत्तर प्रदेश उसका आलू का स्थान क्या है, सबसे ज़्यादा मतलब कहाँ होता है? तो अब भारत उत्तर प्रदेश का पूछा है तो हमें बताना पहला स्थान है। तो भारत में उत्तर प्रदेश जो हमारा राज्य है वो सबसे ज़्यादा आलू का उत्पादन पहले स्थान पे है। तो प्रश्न अट्ठारह देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक बांध उत्तर प्रदेश में नहीं है? तो देखिए दोस्तों तीन तो है इस ऑप्शन में से, लेकिन एक नहीं है, ऐसा कौन सा है तो बता सकते हैं। देखिए अरौरा भी है, सही है, गंडक भी है, अडवा भी है, सही है, बघेलखंड भी है, तो देखिए तो बदुआ नहीं है। तो दोस्तों ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। यही बांध है नहीं उत्तर प्रदेश में, तो ऑप्शन डी बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। तो प्रश्न उन्नीस, उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नहर है। तो दोस्तों उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नहर कौन सी है? घाघरा नदी, केन नहर, निचली गंगा नहर, तो शारदा नहर सबसे क्या है लंबी नहर उत्तर प्रदेश की। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। तो चलिए प्रश्न नंबर बीस, तो दोस्तों आज का आखिरी सवाल है, ये होने वाला है। उत्तर प्रदेश में फिरोजाबाद किसके लिए प्रसिद्ध है? तो दोस्तों जो उत्तर प्रदेश में है फिरोजाबाद एक जगह जिला है, वो किसके लिए प्रसिद्ध है? तो दोस्तों ये सवाल आपके लिए क्या है, टेस्ट है। इसका जवाब हम क्या करेंगे, कमेंट करेंगे। देखिए ऑप्शन दिया है मिट्टी के बर्तन, बी है कांच की चूड़ी, सी है सीमेंट, डी है मीनाकारी काम। तो दोस्तों इसका जवाब हमें कमेंट करेंगे। तो दोस्तों एक से लेकर बीस तक हमने सवाल किए, ये सारे सवाल आपके पेट एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। दोस्तों एक बार ज़रूर आप पढ़िएगा ध्यान से, आपको ये इस सवाल में से भी एक या दो सवाल ऐसा ही सवाल पूछ रहा है पेट एग्जाम में। तो चलिए दोस्तों आज के लिए भी बस इतना ही, कल मिलते हैं एक और अच्छे वीडियो के लिए अच्छे सवालों के साथ। तो तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद जय भारत।